हेलो फ्रेंद्स वेलकम टो माई चैनल आज मैं आप लोगों के लिए एक नई चीजी लेके आई हूं मेरे पास कुछ विश्ट एक्सरेय रखे थे जिनका को यूज नहीं था तो मैं आज आप लोगों को एक्सरेय से एक बहुत अच्छा फ्लावर ट्री बना के बताने वाली ह इह वह देखिए और प्लीज मेरे वीडियो नए नए वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सस्क्राइल करें और नए नए डेकरिटीव चीजें बनाने सीखे तो देखिए कैसे बनाते है इनको से मेरे पास कुछ एकस्रेय रखे थे वड़े साइस की एक्स्रेय हैं आप पशाय तो कोई भी एक्सरेय ले सकती है जैसे भी आपके पास है और वैजिद इस पे पहले यह टेप चिपकाई है जेलो टेप गिफ्ट वाली है यह चमकीली वाली और इसको छोटा छोटा इस तरह से कट कर लिया है तो देखते कुलर का या मेरे पास चार पांश तरह की गिप्त वाली की ये पांच की टेप तो मैं इस तरह की टेप लेनुगे औहर सी तरह से इसे में शिरान के किनारे किनार ट curt शिक्सकार हिण ने टोया को यही ली दो बैसके तान इस तरह से शाइड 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 चिक्का ले थोड़ा बात केड़ा हो जाएगा कोई बात अब तरह से शाइड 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 छिक्का ले इसमें थोड़े एके चंच की दूरी कर, इस तरह में पूरे एक्समें, यह टेप चक्काल होगी, जैसे क÷ी में चिपकाया हुआ हे इसमें इस तरह से कुटा है और नीचे से 3 इंच छोड़ा होआ नीचे तीटो इनच के गाप अंपमे मैंने टेप नहीं चिपकाई हैं और मैंने इसकी एक, दौ, तीन, चार पांच छे साथ आठ नोग दस दस लाइने लगा लिए आप चाहें तो कितनी भी लगा सकते हैं या आप इसमें गैप ना भी रखें तो कोई बात नहीं है जैसा आपको अच्छा लगें उस तरह से आप एक्सरे पे ये टेप चिपका लें और इस तरह से साइट साइट से पतला पतला कट कर लें इस तरह से जहां यह बाइन लाश्ट में चिपकाया हुआ है सिर्फ यही तक कट करना है आपको इस तरह से पतला पतला काट लें इस तरह से कि जैसे कि मैंने यह कातके रखा हुआ है तो आये देखते हैं कैसे बनाते हैं हमने यह पूरे टोटर पांच एक्सरे लिए हैं चार तो यह बड़े-बड़े हैं चार एक्सरे बड़े-बड़े हैं जिस तरह के आपके पास हैं उस तरह की यूज कर सकती हैं तरह यी देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं चोटेंशारे अनुष के लिए ये मैंने इसके किनारे पर यह थर्मा कोल्ट की बॉल से लगा दी है अगर आपके पास नहीं है तो ज़रूरी नहीं लगा है ऐसे भी अच्छा लगता है लेकिन मैं इसमें लगा रही हूं यह इस तरह से अपने आप ऐसे ही चला जाता है यह मैंने इसमें पती ओंड़ाये किनार किनार आप लगाले से चाहि को और चाहें तो ना भी लगाएं तो भी अच्छा लगा तो लेकिए इसमें सार्शान से सब्सक्राइल है और और इसके लिए में इतना बड़ा Pipe चाहिए लखड़ी 12 inch की चाहिए है मेरे पास लखड़ी नहीं थी मैंने छोटा सा Pipe ले लिया है तो देखिए कैसे लपेटते हैं इसको सबसे पहले जो मैंने छोटा वाला एक्सरे था उसको सबसे उपर लगाऊंगी में इस तरह से लपेट लेंगे इसको देखिए इसको ऐसे उपर से लग रखिए इस तरह से यह जो चैलो टेप है इसको मैं इस तरह से लगा लेंगे कि यह देखिए सेलो टेप की मजबस से इसको इस तरह से चपका लेंगे पहले किनारा यहां पर इस तरह से लगा लें कि अभी आसानी से लिपड़ सकता है छूटे गाने और इसको गेरे-देरे थोड़ा-थोड़ा करके लपिरते चलिए एकदम टाइट होना चाहिए कि यह लकड़ी को गुमाते चले जाए और एक्सरे को सीधा रखें कि अब देखिए लिपड़ चुका है अब फिर से यह यहां से सेलो टेप लगा लें इस तरह से जहां पर हमारा एक्सरे कटम हुआ है वहां से कोर्णर चिपका है यह लगा है और इस तरह से इसको एकदम टाइट कर से बंबाद हो अच्छे लगा लेंगे ताकि यह ना खिसके ना छुपिए यह देखिए मैंने यह अच्छे लगा लेंगे ताकि यह ना इसको अच्छे तरह लपेट लिया है अब इसके ऊपर में कोई भी यह गिफ्ट वाली टेप एक लपेट दोए इस तरह से इसके ऊपर कोई भी यह वाली टेप लिपेट लेंगे इस तरह से गुमा लेंगे अब दूसरा एक्सरे लिपेट होंगी यह मैंने सेकेंड एक्सरे पर बी दोनु तरफ से यह टेप लिपेटा हुआ था यह अब मैं यूसरे एक्सरे को लिपेटा हुआ इस तरह से इसको भी जैसे मैंने यह यहां पर था यह वाली नीचे वाली यह इसके गोल्डन वाले के उपर आनी चीएंगे अब मैं इस तरह से नपीटूँ गया है अब इस तरह से नपीटूँ गया है अब यह देखिए पहले यहां पेछ पार के थोड़ा सा अब यहां पेछ इसको यहां से कट करो इस तरह से अब इसको अराम से देरे देरे लपीत ले यहां पर याद रखें यह एक ही साइज आना चाहिए ऊपर नीचा नहीं होना चाहिए इस तरह से पूरा एक से लिपेट लूँगी है कि मैंने दूसरा वाला भी लिपेट लिया है अब मैं इसको कि यह टेप के मदद से चिपका लूँगी आप कि टाही ठी रहना चाहिए डिला नहीं होना चाहिए नहीं तो श्टिक से किस तक जाएगा और यह फ्लॉवर ट्री अच्छा नहीं मैंने इस तरह से इस तरह से इस मैंने दो एक्सरे लपेट लिए है अब मैं तीसरा एक्सरे लपेट लूँगी इसी तरह से और इसी तरह से पांचों एक्सरे इतनी दूरी पर करके यहां से दो या डाई इंच की दूरी पर इस तरह से पूरे एक्सरे लपेट लूँगी यह देखे हैं मैंने पांचों एक्सरे को चिपगा लिया है सारे लिपेट लिए हैं मैंने और यह मेरा फ्लावर ट्री तैयार हो गया है और यह जो बाद में मेरी बची होई श्टिक थी मैंने उसके ऊपर भी इस तरह से टेप लिपेट लिया है आप चाहे तो कोई भी टेप लिपेट सकते हैं यह देखिए मेरा ट्री भनके तयार हो गया है अब हम इसको इस तरह से खड़ा करके किजी भी पर्ट में लगा सकते हैं मैं इसको लगा के बताती हूँ आपको यह देखिए मेरा फ्लॉवर ट्री उसमें बॉट्म में सेट हो गया है अब में इसके उपर यह यह कुछ इस तरह फ्लॉवर लगा देती हूं यह देखिए यह कितना सुंदर लग रहा है आप इसको अपने घर में कहीं भी डेकोरेट कर सकते हैं कि देखिए मेरा यह ट्री त्यार हो गया है अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू और मेरे नए नए वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है थैंक यू